हाय एवरीवन, आप सब कैसे हो? फेस्टिवल तो आ रही है और मैं Mrs Sahu आपको आज इस शरद पूर्णिमा में rabadidar chawal ki kheer किस तरह से बनाते हैं वो बताऊंगी। तो इस शरद पूर्णिमा में chawal ki kheer बनाने का सीक्रेट तरीका आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। सिर्फ आधे लीटर दूध से और हमारे घर पे जो dry fruits रहता है जो भी चाहिए वो सब डाल सकते हैं। तो किस तरह रबड़ीदार ये गाढ़ी सी खीर बनाती हूँ वो बताऊँगी, जो हम अपनी माँ के हाथों से अक्सर खाया करते हैं। और ये स्वाद वाली खीर आप भी इस तरह बनाकर खाओगे तो अपनी माँ की याद आपको भी आ जाएगी। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, अगर आपको पसंद आएगा ना तो लाइक करिए, शेयर करिए मेरे चैनल को और सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले गैस ऑन कर देते हैं और एक पैन बैठा देंगे, जो भारी वाला मतलब जाड़ा वाला, ठीक है, ताकि ये दूध न जले। और दूध डालेंगे तो न जले उसके लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा ऐसे पैन को पानी से ऐसे धो लेंगे ऊपर से, फिर वो पानी फेंक देंगे, ऐसे बैठा देंगे, फिर दूध डाल देंगे तो अपना दूध ना तले में लगेगा नहीं और जलेगा नहीं। ठीक है, अब स्लो फ्लेम में थोड़ा ऐसे हाई फ्लेम करके पहले उबालने के लिए रख दी थी। फिर ये देखिए, ये मैंने
मैंने अमूल गोल्ड दूध लिया है, ठीक है। आप भैंस का दूध या गाय का दूध ले सकते हो।
आधा लीटर जो पैकेट आता है ना, आधा लीटर का वो पैकेट अमूल गोल्ड का डाल दी हूँ। और एक कप आप चाहो जो आप चाहेंगे, आपके पास जो भी मौजूद होगा दूध वो डाल सकते हो, गाय का दूध या भैंस का दूध कोई भी। ठीक है, मैं पैकेट का यूज़ की हूँ। और दो टेबलस्पून जो एकदम बारीक वाला आता है ना ambamore rice, वो छोटे छोटे चावल, चावल का मतलब खीर का ऐसे चावल बोलोगे तो भी दे देंगे। और टू टेबलस्पून आधा घंटा भिगो कर रख दी थी। जब दूध उबल जाता है ना तो ये RICE को आधा घंटा में सोक करके रखी थी, या तो बीस पंद्रह बीस मिनट है, ठीक है, ताकि RICE अपना जल्दी मतलब पक जाएगा। इसलिए जब एकदम तेज़ फ्लेम में फिर हाई फ्लेम में करके स्लो कर देने का, फिर मीडियम फ्लेम में रखकर ऐसे मतलब ऐसे स्पून में स्टर करते रहने का, घुमाते रहने का, ताकि चावल तले में न लगे। ठीक है, चावल डाल दी हूँ ताकि जल्दी पक जाएगा। और ये RICE का चावल ही आप करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए, अभी थोड़ा ऐसा आप ढककर नहीं रखना, मैं तो पास में ही थी, एकदम स्लो कर दी थी। ये ढक्कन डालती हूँ तो ज़्यादा बाहर नहीं गिरता है, बॉईल नहीं होता है। तो अभी देखिए इस तरह थोड़ा ऐसा पका है, ठीक है ना, उसको ज़्यादा थ्री मतलब तीन चौथाई तक ऐसे पकाएंगे उसको, जब तक ये सूख नहीं जाता है, दूध आधा नहीं रह जाता है। ठीक है, अभी तक नहीं पका है, एकदम मीडियम फ्लेम स्लो फ्लेम में ऐसे करती हूँ। ठीक है, जब पकेगा तभी देखेंगे, अभी तक नहीं पका है तो अभी आप ऐसे रख देंगे, तब तक हम तैयारी करेंगे जो dry fruits का। मैंने पिस्ता ले लिया और किशमिश और ये काजू और एक tejpatta को टुकड़ा टुकड़ा करके रख दी हूँ। वो सब बाद, बाद में आपको बताऊंगी। और ये स्लो करके ऐसे फ्लेम को रख दी हूँ ताकि ये चावल भी थोड़ा पक जाएगा। और धीरे धीरे बीच बीच में से मतलब देखते रहेंगे चावल पका है या नहीं। थोड़ा भी पक गया है तो मैं इसको मैश करके पूरा अभी डाल दे रही हूँ। यही है उसका सीक्रेट तरीका जो 2 टेबल स्पून RICE से किस तरह एकदम थिक रबड़ीदार ये खीर बनती है चावल की। आप करके देखिए, बहुत ही सुपर टेस्ट लगता है। ठीक है, और देखिए अभी पूरा पक गया है चावल, तो ये दूध में ही पकाने का, तब तक शक्कर नहीं डालने का। ठीक है, जब ये चावल पूरा पक जाएगा, पूरा अपना 100% हो जाएगा, तो ही हम बाद में शक्कर डालेंगे। अभी देखिए थोड़ा मैं पूरा स्पून से इसे मैश कर रही हूँ ताकि खीर थोड़ा और थिक हो जाएगा, क्योंकि हम सिर्फ ज़्यादा चावल नहीं डाले हैं, सिर्फ 2 टेबल स्पून चावल डाले थे। तो देखिए किस तरह से गाढ़ी हो गई ना, इस तरह थोड़ा मिक्स कर देंगे ना तो और गाढ़ा हो जाता है। अब ilayachi powder को डाल देंगे या तो आप क्रश करके डाल सकते हो, तो उसका सुगंध उसमें रहता है, बहुत अच्छा लगता है हो जाने के बाद डालने का। देखिए अब सब पूरा हो गया, तो अब मैं, मेरे एकदम छोटे कप था मेरे पास, तो उसी में मैंने 1.5 कप शक्कर डाल दिया। पकने के बाद ही शक्कर डालने का। अब थोड़ा dry fruits भी डाल दी हूँ, स्किप हो गया, और भी अभी डालूँगी, फ़िलहाल उतना मैं डाली हूँ, kaju ही तल कर डाल दी थी, अभी और डालूँगी। ठीक है, आप भी आपको जो जो dry fruits पसंद हो, घर पे मौजूद हो, नारियल भी डाल सकते हो, फ्रेश नारियल मेरे पास तो नहीं था, अभी पिस्ता बादाम यही सब था, मैं डाल दी हूँ, और किशमिश जो आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हो। देखिए अब सब पक गया, मैं निकाल दी हूँ, और पूरा पकाएंगे तब तक देखिए अभी तो पकने वाला है, तो अब क्या करेंगे आगे, तो देसी घी एक बड़ा टेबलस्पून देसी घी पैन में डाली हूँ। ये जब गर्म हो जाएगा थोड़ा, ये घी, घी का ये तड़का लगाएंगे ना तो मस्त ये लगता है। आप देखिए, तो एक tejpatta, किशमिश और ये kaju, सिर्फ ये तीनों को ही मैं थोड़ा ऐसे फ्राई कर लूँगी, बहुत अच्छी टेस्ट आती है। आप ऐसा करके देखिए, आपको भी अपनी मम्मी की याद आ जाएगी। और पिस्ता को अभी नहीं डालूंगी, हो जाने के बाद पिस्ता डालूंगी, तब तक पिस्ता को साइड में ऐसे क्रश करके रख दी हूँ। आप इस, अ, शरद पूर्णिमा में इस तरह आज आप बनाइए। और दिवाली भी आ रही है, दिवाली में भी ये खीर बनाकर खा सकते हो। कोई भी फेस्टिवल में आपके घर पे कुछ और नहीं रहेगा तो ऐसे rabadidar kheer इस तरह से बनाकर आप खा सकते हो। और ये स्लो फ्लेम में ही भुनना ये सबको, क्योंकि किशमिश है ना, नहीं तो ज़्यादा जल जाएगा। बस इतना ही ऐसे देखिए अभी फुग्गा फुग्गा जैसे हो गया ना, फूल गया है किशमिश, तो इसमें पूरा अभी सब डाल देने का सारा। यही है इसका तड़का। और ये 2 टेबलस्पून चावल का है कमाल। ठीक है, यही इसी से खीर रबड़ीदार बनती है, एकदम गाढ़ी गाढ़ी वाली और मस्त लगती है, एकदम गाढ़ा। और इसको अभी शक्कर डाले थे इसलिए थोड़ा पानी जैसा हो गया, तो अभी तड़का भी लगा दिए हैं और उसको 15 मिनट और पकाएंगे जब तक ये सूख नहीं जाता है, गाढ़ा नहीं हो जाता है। फिर अपना तैयार एकदम परफेक्ट ये खीर बनकर रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसा एटलीस्ट हमें आधा घंटा लगता है। अब पूरा खीर तैयार हो गया। देखिए कितनी सूख गई है, मतलब एकदम उबल कर गाढ़ा हो गया, आधा हो गया है ना, तो समझ जाने का अब खीर अपना परफेक्ट हो गया। और आपको मीठा कितना चाहिए वो देखकर आप शक्कर डाल सकते हो। मुझे एकदम छोटे कप में मैंने, अ, वन एंड हाफ स्पून ही मतलब कप ही डाला था शुगर, ठीक है। उसमें मस्त एकदम परफेक्ट मीठा उसका आया, स्वादिष्ट इतनी लगती है ना, आप करके इसे देखिए इस तरह से बस। और ये पिस्ता भी मैं अभी डाल दी हूँ, अब दूसरे बाउल में सर्व कर दूँगी। देखिए और ठंडा हो जाएगा तो कितना गाढ़ा हो जाएगा, तो इस स्टेज में मैं बंद कर दूँगी। आपको जितना थिक चाहिए और रखना, ये मेरा तो ये एकदम परफेक्ट है। आप इस तरह बनाइए और देखिए ये इसका सीक्रेट है खीर बनाने का। सिर्फ आधा लीटर दूध और 2 टेबल स्पून ambamore rice का कमाल है, ठीक है। और अच्छा लगे तो शेयर भी करिए, कमेंट करिए। मेरा तो पूरा सा परफेक्ट हो गया है, अब मैं सर्व कर दूंगी। पिस्ता हो जाने के बाद पिस्ता डाल दूंगी गरम खीर में। आपको ठंडा खाना रहेगा तो थोड़ा ठंडा होने के बाद फ्रिज में रख दीजिए, दूसरे दिन खाइए। और अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल।